सर्वनाम। सर्वनाम। आप लोगों ने इसे नीचे की कक्षाओं से पढ़ा है लगातार। सर्वनाम क्या है, संज्ञा क्या है, सर्वनाम क्या है, विशेषण क्या है, और आगे शब्द भेद के जो विभिन्न प्रकार हैं उसमें सर्वनाम संज्ञा के बाद सामान्यतः आता है, कम से कम हिंदी भाषा में। अंग्रेजी में भी विशेषण के बाद या विशेषण के पहले उस क्रम में आता है। सर्वनाम क्या है ये जानने से पहले थोड़ा हम जाने या बात करें संज्ञा की। संज्ञा क्या है? किसी भी व्यक्ति, वस्तु, चीज, पदार्थ, इसके नाम को संज्ञा कहते हैं। किसी भी वस्तु, पदार्थ, व्यक्ति, प्राणी, इसके नाम को संज्ञा कहते हैं। टेबल, राम, कदम का पेड़, स्पैरो चिड़िया, कबूतर, धरती, चंद्रमा, हवा, ये सब क्या हैं? ये सब संज्ञाएँ हैं, नाम है उनके, है ना। इस नाम, जब ये शब्द हम बोलते हैं हवा, तो हम समझ जाते हैं हम किसके बारे में बात कर रहे हैं, किस चीज के बारे में। किसी चीज के बारे में बात करने के लिए जिसका उपयोग होता है वो नाम कहलाता है, और नाम क्या है? संज्ञा है। तो संज्ञा क्या है? नाम। <coughs> संज्ञा क्या है? नाम है। अब सर्वनाम क्या है? संज्ञा के बदले जिस शब्द का उपयोग हो उस वस्तु के लिए उसे सर्वनाम कहते हैं। ये एक परिभाषा है। संज्ञा के बदले उपयोग किए जाने वाले शब्द उसी वस्तु के लिए वो सर्वनाम है। हम कह सकते हैं Hari is absent, Hari is absent because Hari is ill. Hari अनुपस्थित है क्योंकि हरि बीमार है। मतलब हरि हमने शब्द दो बार उपयोग किया। हम कह सकते हैं राम पढ़ रहा है क्योंकि राम की परीक्षा है। एक ही नाम को मैंने दो बार नाम लिया, पर ऐसा सामान्यतया नहीं होता। हम नाम एक बार लेते हैं पहली बार, और उसके बाद नाम के बदले कुछ अन्य शब्द का प्रयोग करते हैं जो उस नाम को इंगित करता है। उसके बाद हम कुछ अन्य शब्द का उपयोग करते हैं। पहली बार नाम लेते हैं और दूसरी बार, तीसरी बार हम कुछ ऐसे संकेतात्मक शब्द उस नाम के बदले उपयोग करते हैं जिससे स्पष्ट हो जाता है कि हम इसी के बारे में बात कर रहे हैं। उदाहरण के लिए, Hari is absent because Hari is ill. इसको हम कैसे बोलते हैं? सामान्यतः Hari is absent because he is ill, क्योंकि वह अनुपस्थित है। हरि शब्द जो दोबारा आया था उसके बदले हमने क्या उपयोग किया? वह। इस प्रकार संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए गए शब्द सर्वनाम कहलाते हैं। वह जो शब्द है वो सर्वनाम हो गया, नाम के बदले आया है सर्वनाम। अंग्रेजी में उसे कहते हैं प्रोनाउन। क्या कहते हैं अंग्रेजी में उसे? Pronoun, P R O N O U N. संज्ञा के बदले आने वाले, संज्ञा के बदले उपयोग किए जाने वाले शब्द को संज्ञा के बदले, कोई और नहीं, केवल संज्ञा के बदले, उसे ही प्रोनाउन कहते हैं। संज्ञा के स्थान पर, संज्ञा के बदले, संज्ञा की बार-बार पुनरावृत्ति नहीं करने के लिए, संज्ञा की पुनरावृत्ति से बचने के लिए हम क्या करते हैं? सर्वनाम का उपयोग करते हैं। जैसे वह है, हरि के बदले हमने वह का उपयोग किया। I am young, I am young, we are young, you are young and they are young. ऐसे ही she is young या he is young, यहां किसी का नाम लिया क्या? I am young, मैं अपने बारे में बोलूं तो क्या मैं ये बोलूंगा यदि मेरा नाम संदीप है तो क्या मैं बोलूंगा संदीप is young? मैं क्या बोलूंगा? I am young. मुझे कहना है वे लोग आ रहे हैं, तो क्या मैं बोलूंगा कि उनके नाम लेकर जितने लोग आ रहे हैं उन सबके नाम लेते चला जाऊंगा? आज दस लोगों को मैंने भोजन पे बुलाया है, दस लोग आ रहे हैं, तो मैं बोलूंगा क्या राम, श्याम, मोहन, सोहन, सीता, गीता आ रहे हैं? नहीं, मैं कहूंगा वे लोग आ रहे हैं। तो ये वे क्या है, आई क्या है, मैं क्या है?
ये संज्ञा के बदले बोले जाने वाले शब्द हैं, संज्ञा के स्थान पर। संज्ञा का बारंबार बोलने से बचाने के लिए, क्योंकि बार बार बोलना कान को खटकता है, तकलीफ़ देता है बोलने में। हरि आज नहीं आया क्योंकि हरि बीमार है। ये सामान्य बोलचाल में कभी नहीं बोलते। हम बोलते हैं, हरि आज नहीं आया क्योंकि वह बीमार है। मोहन और उसके साथ सब लोग आ रहे हैं। हम सबके नाम नहीं लेते। तो संज्ञा के बदले उपयोग किया जाने वाला शब्द सर्वनाम कहलाता है। ठीक? तो पहली बात तो हम समझ गए थोड़ा सा संज्ञा। उसके बाद हमने जाना कि सर्वनाम क्या है। और अब हम बढ़ते हैं सर्वनाम के थोड़े से अलग प्रकारों पर, थोड़ी और बारीकियों में जाते हैं। हमने देखा जैसे I am young, you are young, he is young या she is young, they are young and we are young. तो क्या क्या शब्द हो गए? I, we, you, he, she, they, ये सब क्या है? सर्वनाम। अब ये जो सर्वनाम है, ये सर्वनाम कहलाते हैं पर्सनल प्रोनाउन। क्या कहलाते हैं? पर्सनल प्रोनाउन, क्योंकि ये व्यक्तिवाचक हैं, पुरुषवाचक हैं। पुरुष व्यक्ति, पुरुष का अर्थ मेल नहीं, पुरुष का अर्थ प्राणी, सजीव, उसको बताते हैं। इसलिए इन्हें क्या कहते हैं? पुरुषवाचक सर्वनाम या personal pronoun. Is that clear? I, you, we, they, ये सब क्या ही, शी व्यक्ति बताते हैं। किसी एक व्यक्ति को बताते हैं कि एक व्यक्ति से मतलब व्यक्ति को बताते हैं, एक व्यक्ति या व्यक्तियों के झुंड को। और व्यक्ति मतलब पुरुष नहीं, प्राणी, सजीव। अब यदि हम इसको थोड़ा बारीकी से देखें ये यंग वाले वाक्य को, तो आप देखेंगे इसमें या तो कोई बात करने वाला है, बात करने वाला जैसे मैं था, I am young, मैं बात कर रहा हूं, मैं अपने बारे में बोल रहा हूं, मैं बात कर रहा हूं तो अपने बारे में बोल रहा हूं। तो एक वाक्य की एक कैटेगरी हो गई, बात करने वाला होता है। दूसरा सुनने वाला होता है, जिसको मैं बोल रहा हूं तो एक श्रोता भी तो है, किसी को संबोधित कर रहा हूं ना, तो जिसको संबोधित कर रहा हूं वो दूसरी कैटेगरी हुई। और तीसरा है जिसके बारे में बात कर रहा हूं।
Hari has not come because Hari is ill. तो मैं किसके बारे में बात, कौन बात कर रहा है? मैं बात कर रहा हूँ। किसको, किसी को बोल रहा हूँ। किसके बारे में बोल रहा हूँ? किसी तीसरे के बारे में कह रहा हूँ, हरि के बारे में कह रहा हूँ। और जब मैं कह रहा हूँ तो निश्चित रूप से कोई सुन भी रहा है, यानी कोई सुनने वाला है। और जो सुन रहा है वो किसी व्यक्ति से सुन रहा है, यानी कोई बोल रहा है, तो मैं बोल रहा हूँ, वो सुन रहा है और तीसरे के बारे में बोला जा रहा है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि तीन तरीके के सर्वनाम। पुरुषवाचक सर्वनाम में वक्ता, श्रोता और तीसरा व्यक्ति जिसके बारे में बोला जा रहा, ये रहते हैं। आई और वी जो है, आई मैं बोलने वाला और वी मेरे लिए हम, ये जो personal pronoun of first person कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? फ़र्स्ट पर्सन pronoun. पहला, आई को पहला स्थान दिया है अंग्रेजों ने। आई मैं, ये याद रखिएगा, ये उत्तमावस्था, हम उत्तम पुरुष कह सकते हैं। हिंदी में इसे क्या कहेंगे? पुरुषवाचक उत्तम पुरुष सर्वनाम, personal pronoun of the first person, personal pronoun of the first person. First मतलब क्या हुआ? मैं, बोलने वाला, या हम, मैं या मेरे ग्रुप ग्रुप से जुड़ा हुआ, जिसमें मैं समाहित हूं। हम यदि बोलते हैं तो हम में मैं रहता है कि नहीं? मैं अपने आप उसमें निहित रहता है। हम का एक हिस्सा है मैं। तो हम इसको क्या कहते हैं? बोलने वाले को फ़र्स्ट पर्सन pronoun. और ये कौन सा pronoun है? पुरुषवाचक pronoun, पर्सनल pronoun. ये याद रखिएगा, ये पर्सनल pronoun है पहली बात। और पर्सनल pronoun में भी ये उत्तम अवस्था वाला है ना फ़र्स्ट पर्सन वाला। अब मेरे बाद दूसरा क्या है? सुनने वाला। तो सुनने वाला जो कहलाएगा वो मध्यम पुरुष। मध्यम पुरुष में क्या होगा? सुनने वाला कौन है? तुम। किसी को संबोधित कर रहा हूं तो वो तुम तो हुआ ना, यू हुआ ना। आई और we first person, you second person. तो यू जो है वो क्या हो गया? Personal pronoun of the second person, यानी मध्यम पुरुष। पहला क्या था? उत्तम पुरुष। दूसरा क्या था? मध्यम पुरुष, personal pronoun of the मध्यम पुरुष। मैं बात कर रहा हूं तीन तरीके के लोगों की, एक वक्ता, दूसरा श्रोता और तीसरा तीसरा व्यक्ति। वक्ता फ़र्स्ट पर्सन, श्रोता सेकंड पर्सन और तीसरा व्यक्ति थर्ड पर्सन। लेकिन तीनों क्या हैं? पुरुषवाचक सर्वनाम के हिस्से हैं, ये आप याद रखेंगे। ये जो पुरुषवाचक मध्यम पुरुष जो है, इसे हम सेकंड पर्सन कहते हैं क्योंकि इसमें एक या उससे अधिक व्यक्ति का बोध कराता है। यू यू मतलब एक भी और यू मतलब बहुत सारे लोग, उसके लिए भी यू का उपयोग होता है। तो एक व्यक्ति या एक से ज़्यादा व्यक्ति इसका बोध कराता है, इसकी अनुभूति कराता है। तो पहला उत्तम पुरुष, दूसरा मध्यम पुरुष, पहला फ़र्स्ट पर्सन, दूसरा सेकंड पर्सन। आई का उपयोग एक वचन में होता है, यानी फ़र्स्ट पर्सन में आई का उपयोग एक वचन, आई मतलब मैं, और हम के लिए क्या होगा? वी. वी जिसमें हम, मैं भी जुड़ा हुआ हूं। तो आई एक वचन, वी बहुवचन और फ़र्स्ट पर्सन है दोनों। लेकिन जो दूसरा है उसमें यू एक वचन के लिए भी होता है और यू बहुवचन के लिए भी होता है। You all come, तुम सब लोग आओ। तो यू जो है वो एक वचन और बहुवचन दोनों के लिए, और फ़र्स्ट पर्सन में आई जो है वो एक वचन के लिए और आई के बदले वी बहुवचन के लिए। ठीक, ये तो हो गया फ़र्स्ट पर्सन और सेकंड पर्सन। अब तीसरा क्या है? हरि, जिस जिसके बारे में बात हो रही है। कोई तीसरी चीज के बारे में ही तो बात होगी, आपके बारे में बात नहीं हो रही, तुम्हारे बारे में नहीं, तीसरे के बारे में हो रही है। जो तीसरे के बारे में हो रही वो कहलाएगा personal pronoun of third person. बड़ी सीधी परिभाषा, बड़ा सीधा नाम, इसका जो नामकरण है बड़ा सीधा है, थर्ड पर्सन, तीसरा आदमी। तो तीसरा आदमी कौन है? ही, शी, वह लड़का और वह लड़की, दोनों के लिए वह शब्द है। वह जाता है, वह जाती है, right. She goes, he goes. तो ही और शी एक वचन में हो गया। अब ही और शी का बहुवचन आप बताएँगे। वह का बहुवचन क्या है हिंदी में? वे। तो क्या होगा? दे। क्या होगा? दे। बहुवचन में क्या हो जाएगा? दे हो जाएगा।
यहाँ आप देखिए, एक वचन में ही शी है और बहुवचन में दोनों के लिए दे है। इस बात को आपको याद रखना। एक वचन में ही लड़के के लिए, शी लड़की के लिए, लेकिन यदि बहुवचन है तो दोनों ही के लिए, चाहे वो लड़कों के ग्रुप के लिए हो, चाहे लड़कियों के झुंड के लिए हो, हम दे यूज़ करेंगे। चाहे लड़के और लड़कियों दोनों के मिक्स के लिए हो तो भी हम दे का शब्द का उपयोग करते हैं सर्वनाम में। They are coming मतलब लड़के आ रहे होंगे, लड़कियाँ आ रही होंगे या दोनों आ रहे होंगे, राइट। सो ये थर्ड पर्सन तीसरे व्यक्तियों का बोध कराते हैं जिनके विषय में बात की जा रही है, जिनके विषय में बात की जा रही है, ऐसे तीसरे इसका बोध कराते हैं, इसीलिए इसे हम क्या कहते हैं, थर्ड पर्सन। अब ही और शी जो है वो सजीव के लिए है। इट का भी हम उपयोग करते हैं, हम बहुत बार इट का भी उपयोग करते हैं। इट मतलब वह, यह, और इसीलिए इसको भी हम personal pronoun of third person कहते हैं। Right, am I clear? Right. पुरुषवाचक सर्वनाम, उसके बाद पुरुषवाचक सर्वनाम के तीन क्रम, first person, second person, third person. इसको हम थोड़ा और एलैबोरेट तरीके से समझने की कोशिश करें। उसमें हमने ये भी देखा ही और शी का अंतर, ये भी जाना कि बहुवचन में ही और शी दे हो जाता है। ऐसे ही मध्यम पुरुष में हमने जाना कि यू एक वचन में भी यू होता है और बहुवचन में भी यू होता है। लेकिन फर्स्ट पर्सन में हमने जाना कि आई का बहुवचन क्या हो जाता है, वी हो जाता है। अब यहाँ पर थोड़ा हम जेंडर को लेके बात करते हैं। नॉमिनेटिव, संबंध कारक और कर्म कारक। यदि पुरुषवाचक सर्वनामों की हम बात करें तो उसके विभिन्न रूप हैं। फॉर एग्जाम्पल नॉमिनेटिव यानी नॉमिनेटिव यानी कर्ता कारक, जिसमें जिसमें मैं सिंगुलर में होगा आई, कर्ता कारक में सिंगुलर में होगा आई, आप समझते हैं, और बहुवचन में होगा वी, इसके बारे में आपको बता दिया गया। ये आई और we masculine और फेमिनिन दोनों में एक ही है, चाहे वो पुरुष चाहे वो स्त्री।
दोनों के लिए पुल्लिंग और स्त्रीलिंग दोनों के लिए आई और वी होता है। अब हम दूसरा आते हैं पजेसिव केस, संबंध कारक। संबंध कारक में क्या हो जाता है? माई और माई। आई का क्या बन जाता है संबंध कारक? माई और माइन, एम I N E. संज्ञा के बदले उपयोग कर रहे हैं। मेरा, मेरा यदि बोलना है तो माई या माइन। दोनों में क्या अंतर है हम आगे सीखेंगे, पर भी आप समझ जाएं, मेरा जो है वो मेरे नाम के बदले उसका उपयोग हो रहा है। यह किताब मेरी है, this is my book. मैं ऐसा नहीं बोलूंगा this is the book of Sandeep. यदि मेरा नाम संदीप है तो this is the book of Sandeep, ऐसा नहीं बोलूंगा। This is my book. ये संबंध बता रहा है किताब का मेरे से। क्या बता रहा है? मेरे से किताब का संबंध बता रहा है। तो ये पजेसिव pronoun कहलाएगा और माई और माइन से इसको आ, इसका उपयोग करते हैं। और यदि बहुवचन है तो क्या होगा? हम लोगों की किताब our, O you are our, बहुवचन में हो जाएगा अवर। आई का बहुवचन क्या हुआ? वी। और माई का बहुवचन क्या हुआ? अवर। माई या माइन, और अवर और अवर्स भी बोलते हैं, हमारे। This house is ours, मतलब हम लोगों का ये मकान है, हमारा मकान है और हम लोगों का मकान है, एक ही अर्थ होता है, लेकिन अवर और अवर्स भी है। सो, कर्ता कारक में नॉमिनेटिव केस में आई प्लूरल we, संबंध कारक में my mine and our ours. अब तीसरा है कर्म कारक, यानी एक्यूजेटिव, जो आपने पहले पढ़ा है। एक्यूजेटिव मी, मैं, me. This book belongs to me, यह किताब मेरी है, मेरी है। और मी का बहुवचन है us. It is me who has done it, it is me who has done it, it is me who has killed the snake, it is me who has killed the snake, I have killed the snake and it is me who has killed the snake. ये मैं हूं जिसने सांप मारा है। वहां पर मैं हूं के बदले मैं हूं में मैं बोलूंगा मी, और मी का बहुवचन क्या होगा? अस।
हमने। तो अब ये आपने देखा कि उत्तम पुरुष, यानी जिसको हम कहते हैं फ़र्स्ट पर्सन, फ़र्स्ट पर्सन का एक वचन, बहुवचन रूप और फ़र्स्ट पर्सन का मैस्कुलिन फेमिनिन सब बराबर। एक वचन बहुवचन में अंतर आपने देख लिया, लेकिन ये दोनों के लिए अप्लाइड है, मैस्कुलिन के लिए भी फेमिनिन के लिए भी, ठीक, इसमें कोई अंतर नहीं। अब हम आते हैं मध्यम पुरुष पे। मध्यम पुरुष में क्या होता है? सेकंड पर्सन जिसको बोलते हैं, सेकंड पर्सन में दोनों के लिए बराबर है, और यदि हम नॉमिनेटिव की बात करें तो सिंगुलर प्लूरल दोनों के लिए यू मैंने आपको बताया। ऐसे ही संबंध की बात करें तो योर और योर दोनों के लिए, और ऐसे ही कर्म कारक की बात करें तो भी यू, यानी पॉजेसिव की बात करें, एक्यूजेटिव की बात करें तो भी यू. यू जो है वो मैस्कुलिन फेमिनिन दोनों के लिए है और एक वचन बहुवचन दोनों के लिए है, वही शब्द है। एक वचन बहुवचन दोनों के लिए यू और योर्स का उपयोग होता है। तुम के लिए कोई और शब्द हो, लड़की के लिए कोई और शब्द हो, तुम बहुत सारे तुम के लिए ऐसा नहीं होगा। तुम यानी बहुवचन भी है, एक वचन भी है अंग्रेजी में, ठीक। So this is about second person. Now let's go to the third person, जैसे हम कहते हैं अन्य पुरुष, personal pronoun of third person. I am talking about pronoun, remember. इसमें सिंगुलर अलग होता है, प्लूरल अलग होता है, फेमिनिन अलग है, मैस्कुलिन अलग है। थर्ड पर्सन में थोड़ा your chart looks bigger. Third person की बात करें तो सबसे पहले यदि देखें हम, ही मैस्कुलिन है तो फेमिनिन क्या है? शी। और बहुवचन में दोनों के लिए जैसा मैंने बताया दे होता है, वे, चाहे वो लड़की हो, लड़का हो, झुंड हो, जो भी हो। लड़की के लिए शी, लड़के के लिए ही। बिल्कुल क्लियर। हिंदी में हम लड़की और लड़का के लिए क्या उपयोग करते हैं? क्रिया में ई लगा देते हैं, वह जाती है, वह जाता है, लेकिन जो कर्ता कारक है वो वह ही है। सर्वनाम जो है वो वही रहता है, वह। अंग्रेजी में सर्वनाम बदलता है, क्रिया नहीं बदलती। क्रिया में जाती है और जाता है हिंदी में है, अंग्रेजी में ऐसा नहीं है। अंग्रेजी में सर्वनाम बदलता है, लड़कियों के लिए शी और लड़कों के लिए ही। तो यदि हम इसको देखें और तो थोड़ा केयरफुली देखिए, मैस्कुलिन के लिए ही है, शी है फेमिनिन के लिए और बहुवचन दोनों के लिए दे है, दोनों के लिए, for both the gender they. संबंध कारक की बात करें, मेरी, उसकी, तेरी, पजेसिव, सो हर, लड़के के लिए हिज उसका, और लड़की के लिए उसकी। हिंदी में यहाँ पर अलग अलग है, हम लड़के के लिए उसका बोलते हैं और लड़की के लिए उसकी बोलते हैं। ऐसी अंग्रेजी में भी लड़के के लिए हिज और लड़की के लिए her. Masculine is his and feminine is her. और न्यूटर जेंडर, न्यूटर जेंडर के लिए जैसा मैंने बताया इट, पहले बताया आपको इट है। न्यूटर जेंडर क्या होता है? Non living. Non living pen के लिए pen is broken, it was a good pen. Pen is broken, it was a good pen. Pen टूट गया है, वह अच्छा पेन था। तो इट किसके लिए उपयोग हो रहा है? पेन के लिए। The pen was good, pen is broken, the pen was good. ऐसा ना बोल करके मैं क्या बोल रहा हूं? The pen is broken, it was good. तो इट किसके लिए है? पदार्थ। कौन सा पदार्थ? पेन, जो नॉन लिविंग है तो न्यूटर है, neuter gender. Okay, so it और इस सब के लिए, इट के लिए, ही के लिए, शी के लिए यदि बहुवचन करना है तो दे होगा, राइट। ऐसे ही संबंध कारक में क्या होगा? His, her, it's, them के बदले नहीं, देयर करिए, देयर उनका। क्या होगा? उनका। और ये उनका जो है वह भी मैस्कुलिन फेमिनिन दोनों के लिए बराबर है। उनकी, उनका, हिंदी में उनकी हो जाता है, अंग्रेजी में उनका हो जाता है पुरुष के लिए, और लड़कियों के लिए हिंदी में, अंग्रेजी में कुछ अलग है। हिंदी में पुरुषों के लिए उनका और लड़कियों के लिए उनकी, लेकिन अंग्रेजी में दोनों के लिए ही देयर या theirs. T H E I R, ये याद रखिएगा spelling, T H E I R, their माने उनका। ये थर्ड पर्सन की बात हो रही है, थर्ड पर्सन में पॉजेसिव की बात हुई। Now last is कर्मकारक, एक्यूजेटिव, जो हमने पढ़ा है, हिम। हिम पुरुष के लिए, हर लड़कियों के लिए, और देम उनके लिए, देम उनके लिए। तो इस प्रकार आप देख सकते हैं कि फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन में क्या वेरिएशंस हैं।
वेरिएशन किस चीज में होगा? एक वचन, बहुवचन, या मैस्कुलिन और फेमिनिन। और उनके जो रूप हैं वो आपने देखा, मैस्कुलिन रूप, फेमिनिन रूप, न्यूटर और उनका बहुवचन। What you need to remember and practice is the third one. First and second are relatively easy. First person के जो pronoun है और सेकंड पर्सन के जो pronoun है वो तुलनात्मक दृष्टि से सरल है समझना। जो कंफ्यूजन आपको होता है वो सामान्यतः थर्ड में होता है कि ही का क्या होगा, ही का क्या होगा, his, him, और इनके बहुवचन क्या होंगे। और यदि हिज है और हर है तो फिर बहुवचन में क्या होगा, ये कंफ्यूजन हो जाता है। मैं आपको पुनः दोहरा दूं, हिज और हर दोनों का बहुवचन होता है देयर, ही और शी दोनों का बहुवचन होता है दे, हिम और हर दोनों का बहुवचन होता है देम। अब यहां पे देखिए हर आया है दो जगह, संबंध कारक या पजेसिव में भी हर है और कर्म कारक या एक्यूजेटिव में भी हर है, लड़की के लिए, फेमिनिन के लिए। लेकिन जब बहुवचन हुआ तो संबंध कारक में लड़की का बहुवचन क्या होता है, देयर, और कर्म कारक में फेमिनिन के लिए हर का बहुवचन क्या होता है, them. That we will definitely learn through practice. जब हम अभ्यास करेंगे तो काफ़ी कुछ स्पष्ट हो जाएगा। You don't have to worry about this. This is a very simple exercise. But all that I am trying to say is that among the three persons, this list is slightly, this chart is slightly bigger. But then this is very easy one for you to understand, and we'll do few more, few exercises on this before we proceed. Okay? अब चलिए थोड़ा सा बारीकियों पे और जाते हैं, थोड़ा और गहराई में जाते हैं। ये जो आपने चार्ट देखा, first person, second person, third person, masculine, feminine, singular, plural, इसको थोड़ा सा यदि गौर से देखें तो पाएंगे कि पर्सनल pronoun जो है, पर्सनल pronoun में पजेसिव के दो रूप हैं, संबंध कारक के दो रूप हैं। इनमें से my, mine, yours, her, their, ये पजेसिव एडजेक्टिव हैं, क्योंकि संज्ञाओं के साथ इनका प्रयोग होता है और विशेषण का कार्य करते हैं। सुन लीजिए फिर से, ये पजेसिव एडजेक्टिव्स हैं और इसलिए इनके दो रूप हो गए हैं। ये एडजेक्टिव का कार्य कर रहे हैं। एडजेक्टिव मतलब क्या होता है? विशेषण।
है सर्वनाम, लेकिन विशेषण का काम कर रहे हैं, विशेषता बता रहे हैं। कैसे विशेषता बता रहे हैं? चलिए उदाहरण देखते हैं। दिस इज़ माय बुक किसकी पुस्तक है? मेरी पुस्तक है। विशेषता किसकी बता रहा है? मेरी। यह मेरी पुस्तक है। उसकी नहीं है, विशेषता बता रहा है। तो हम इसको कह सकते हैं पॉजिटिव एडजेक्टिव इन्हें कहते हैं। क्योंकि संज्ञाओं के साथ ही इनका प्रयोग हो रहा है। संज्ञा क्या है? दिस इज़ माय बुक में संज्ञा क्या है? बुक बुक इज़ नाउन और नाउन के साथ एडजेक्टिव के रूप में हो रहा है प्रयोग, पर है तो pronoun so we can say this is positive adjective और ये दो से ज़्यादा है। Those are your books those are your books वो आपकी किताबें हैं। विशेषता बता रहा है किन की किताबें हैं? आपकी किताबें हैं। That is black book colour विशेषता बता रहा है ना? तो ऐसी आपकी भी विशेषता ही है। संज्ञा की विशेषता बता रहा है। ब्लैक कलर में ब्लैक विशेषता बता रहा है, ब्लैक बुक में, किताब की। तो ऐसे ही योर बुक में विशेषता बता रहा है, आपकी पुस्तक। That is her book ये उसकी किताब है। और हर किसके लिए उपयोग होता है? फेमिनिन सो प्लीज़ नोट कि पुरुषवाचक सर्वनामों में इनमें से अधिकांश के संबंध कारक में दो रूप हो रहे हैं। और इसीलिए संबंध कारक विशेषण को सार्वनामिक विशेषण कहते हैं, अर्थात सार्वनामिक विशेषण मतलब प्रोनॉमियल एडजेक्टिव, ऐसे एडजेक्टिव जो सर्वनाम हैं। थोड़ा और समझने की कोशिश करें। हमने ये जाना कि संबंध कारक में संज्ञा के पहले विशेषण के रूप में कई बार सर्वनाम का उपयोग होता है और इसीलिए उनके दो रूप हैं। आप ये चार्ट में देख रहे हैं। विशेषण के रूप में विशेषता बता रहा है किसकी संज्ञा की, और चूँकि संज्ञा की विशेषता बता रहा है इसलिए विशेषण है, लेकिन है तो वैसे सर्वनाम, तो इसीलिए इनका नाम क्या बोला गया है? एक और नाम सार्वनामिक, सार्वनामिक विशेषण, सर्वनाम वाले विशेषण। संबंधवाचक विशेषण को जिसे हम पॉजेसिव कह रहे थे, उसे हम प्रोनॉमिनल pronoun, प्रोनॉमिनल एडजेक्टिव भी कहते हैं, क्योंकि ये सर्वनाम से बनाए जाते हैं। किससे बनाए जाते हैं? सर्वनाम। माई सर्वनाम है, लेकिन एडजेक्टिव के रूप में उपयोग हुआ। योर्स क्या है? सर्वनाम है, एडजेक्टिव के रूप में हुआ। हर सर्वनाम है, एडजेक्टिव के रूप में। हिज सर्वनाम है, देयर्स सर्वनाम है, अवर्स सर्वनाम है, लेकिन कैसा उपयोग हुआ है? एडजेक्टिव के रूप में। इसीलिए इनको प्रोनॉमिनल एडजेक्टिव कहते हैं। दूसरा एक देखिए, हिज जो है, his, H I S, his, his का उपयोग सर्वनाम भी है और एडजेक्टिव भी है। This is his book, this is his book, सर्वनाम, ये उसकी किताब है। और साथ ही एडजेक्टिव है कि ये उसकी किताब है। किस, कौन सी किताब? उसकी किताब। This book is his, possessive pronoun हो गया। अब देखिए यहाँ पे दिस इज हिज बुक यदि मैंने लिखा तो बुक की विशेषता बता रहा है, तो एडजेक्टिव हो गया। And this book is his में क्या बता रहा है? उसकी किताब है, तो पजेसिव प्रोनाउन हो गया, पजेसिव प्रोनाउन। तो इसलिए इस ऐसे शब्दों को हम क्या बोलेंगे? ऐसे शब्दों को हम बोलते हैं प्रोनॉमिनल एडजेक्टिव, जो प्रोनाउन भी है, एडजेक्टिव का उपयोग होता है, या एडजेक्टिव भी है और प्रोनाउन के रूप में उपयोग होता है। हिज शब्द विशेषण भी है और सर्वनाम भी है। This is his book, this book is his, this is my book, this book is mine, that is his car, the car is his, right? That is your book, this book is yours, that is your book, this book is yours. अब देखो एक और वाक्य देखिए यहाँ नीचे, this book is mine, those books are yours, that book is hers, and that idea of yours is excellent, that idea of yours is excellent. ये क्या है? मैंने एडजेक्टिव को सर्वनाम के रूप में ले लिया है। योर आइडिया इज एक्सेलेंट ना कह के इट वॉज योर आइडिया, पर मैं उसको सर्वनाम के रूप में यूज कर रहा हूं। The idea of yours is excellent. How adjective is used as pronoun, that is an example that we tend to give here, that I am trying to make you understand. Use of adjectives, particularly in relation to sambandh karak, possessive, And trying to make you understand possessive pronoun and possessive adjective. Possessive pronoun and possessive adjective. Right? Next is third person. इसी चार्ट में आप देख रहे हो कि थर्ड पर्सन में जो है उसमें तीन जेंडर हैं। एक मैस्कुलिन आपने देखा, एक फेमिनिन देखा और एक न्यूटर। देखिए न्यूटर की spelling N E U T E R, बहुत से लोग N U T E R लिख देते हैं, तो स्पेलिंग है N E U T E R, neuter. और न्यूटर जेंडर मतलब नपुंसक लिंग, न्यूट्रल आप समझ सकते हैं, जिसमें ना फेमिनिन है ना मैस्कुलिन की भावना है, यानी पदार्थ निर्जीव। तो इसमें तीन लिंग होते हैं, कहां पर? थर्ड पर्सन में, फर्स्ट पर्सन में नहीं है। है आई लड़कियों के लिए भी है, लड़कों के लिए भी है। वी लड़कों के लिए भी है, लड़कियों के लिए भी है। ऐसे सेकंड पर्सन में भी नहीं है। यू लड़कों के लिए भी है, लड़कियों के लिए भी है। Yours is used for both feminine and masculine and they are second person. But it is in third person that we have not one or two gender but three genders, masculine, feminine, neuter. So the gender question comes only in case of third person, in case of third person pronouns, in case of pronouns that come under the category of the third person. Am I clear to you? And third person मतलब तीसरा व्यक्ति, बोलने वाला नहीं, सुनने वाला नहीं, जिसके बारे में बोला जा रहा है उसका, जिसके बारे में बोला जा रहा है वह लड़का है या लड़की है, ये जानना जरूरी है। वह लड़का है, मैस्कुलिन है या फेमिनिन है या न्यूटर है, ये मालूम होना चाहिए। Am I clear? Now come to the next one. सर्वनाम का उपयोग कुछ और तरीके से भी होता है, जैसे जो निर्जीव वस्तु रहती बेजान। Here is your book, here is your book, take it away, take that book away ना कह के हम क्या बोलेंगे? It away. It किसके लिए यूज हुआ है? बुक के लिए। इटैलिक्स में लिखा है इट।
तो इट जो है न्यूटर है, किसके लिए उपयोग हुआ है? बुक के लिए। Here is your book, निर्जीव के लिए। ऐसे ही जानवरों के लिए भी होता है जब तक कि स्पष्ट ना हो कि जानवर नर है या मादा है। ट्राई टू अंडरस्टैंड. मैं बार बार आपको कह रहा हूं कि इट का उपयोग निर्जीव के लिए होता है, लेकिन कई बार इट का उपयोग हम ऐसे जानवरों के लिए भी करते हैं जब हमें नहीं मालूम, बोलने वाले को नहीं मालूम कि वह मेल है या फीमेल है, वो नर है या मादा है। ऐसी जानकारी ना होने की स्थिति में हम न्यूटर जेंडर का उपयोग कर लेते हैं इट का। Another example, it for animals. Otherwise it is not used generally, but it is used when we do not know its gender. I love my dog. I love my dog and I cannot live without it. I love my dog and I cannot live without it. अब डॉग शब्द जो है वो वैसे तो मेल के लिए उपयोग होता है, डॉग माने कुत्ता, बट कुतिया के लिए भी उपयोग करते हैं। बिच नहीं बोलते। I love my bitch, we don't. I love my dog. मैं अपने कुत्ते को पसंद करता हूं। और ऐसा कहने पे ये आपको स्पष्ट नहीं हो रहा है कि मेरे पास जो कुत्ता है वो मेल है कि फीमेल है। तो आगे यदि मैं बोलना चाहता हूं तो मैं क्या बोलूंगा? I love my dog and I can not do without it. Can not do without her नहीं, can not do without him नहीं, without it. The horse fell and broke. अब हॉर्स मेल है कि फीमेल है हमें नहीं मालूम। हॉर्स मेल है कि फीमेल है हमें नहीं मालूम, तो क्या बोलेंगे वहां पे? घोड़ा गिर गया और उसका पैर टूट गया। उसका के लिए क्या बोलेंगे? उसका के लिए यहां फिर हिज नहीं हो सकता, हर नहीं हो सकता, तो हम क्या बोलेंगे? इट। और का है तो इट में एस लग जाएगा, उसका, its, I T S. The horse fell and broke its legs. The horse fell and broke its legs. और उसने अपना पैर तोड़ दिया। अब वो फीमेल या मेल नहीं है, इसलिए हम इट लगा रहे हैं। राइट। आगे थोड़ा और बढ़ते हैं इनकी बारीकियों में। छोटे बच्चों के लिए भी हम इट का उपयोग करते हैं।
क्योंकि छोटे बच्चों में हम चाहे वो बेबी बॉय हो, चाहे वो बेबी गर्ल हो, छोटे बच्चों को हम क्या बोलते हैं? बेबी। सामान्यतः हम क्या बोलते हैं? Baby. He will come with his baby. इसका मतलब क्या? बच्ची? ज़रूरी नहीं है। बेबी मतलब लिटिल चाइल्ड। वहाँ पर भी हम इट का उपयोग कर लेते हैं। For example, when I saw the child it was crying. He was crying कब बोलेंगे? जब हमको बड़ा लड़का है, जब जान रहे हैं कि वो लड़का है। She was crying कब बोलेंगे? जब वो लड़की है, थोड़ी बड़ी है। We know it's a girl. But when it's a small baby we don't know. एक जगह एक बच्ची रो, एक एक छोटा सा बच्चा रो रहा है, वो उधर वो गर्ल है वो बॉय है नहीं मालूम, तो हम इट का उपयोग कर सकते हैं, न्यूटर जेंडर के जैसा ट्रीट कर सकते हैं। This is what is very clear. When I saw the child it was crying. The baby has torn its clothes. Baby ने अपने कपड़े फाड़ दिए हैं। बेबी हैज टॉर्न, टॉ, टीयर, टोर, टॉर्न। टोर मतलब फाड़ दिया, टॉर्न मतलब third degree, third tense, third tense, tear, tore, torn. The baby has torn its clothes, his clothes नहीं, क्योंकि हमको मालूम नहीं उसका जेंडर क्या है, राइट। चौथा रूप, चौथी खासियत जो आपको जाननी है वो है कि यदि पहले कोई सा वाक्य बोल दिया गया है, उस वाक्य को हम फिर नहीं दोहराना चाहते तो हम इट का उपयोग कर लेते हैं। जैसे he is telling what is not true, he is telling what is not true as he knows it, क्योंकि उसे मालूम है। क्या मालूम है? What is not true, it का उपयोग हो रहा है। He is telling what is not true as he knows it. It का उपयोग सर्वनाम के रूप में हो रहा है और संज्ञा क्या है? वो वाक्य पूरा, what is not true, जो सच नहीं है वो उसे मालूम है। He deserves punishment as he knew it. He deserves punishment as he knew it. It को यदि हम हटा दें तो क्या डालेंगे वहाँ पे? He deserves punishment as he knew punishment. कैसा खराब लग रहा है बोलने में, पर अर्थ वही है जो इट के साथ है। ही डिजर्व उसे मिलना ही था सजा, क्योंकि उसे मालूम था, उसे मालूम था कि उसे सजा मिलेगी ही।
He deserves punishment, उसे सजा मिलनी चाहिए, उसे सजा मिलेगी मालूम था, ये अनुवाद हुआ। तो उसको सरलता क्या बोलेंगे, सिंपल क्या बोलेंगे? उसे सजा मिलनी चाहिए और उसे मालूम था। फिर दोबारा बोलने की जरूरत नहीं, उसे सजा मिलनी चाहिए, बिल्कुल नहीं। So sentence is he deserve his punishment, he knew it, उसे मालूम था। Next is to be. To be क्या है? एक क्रिया। यहां मैं एक चीज बताना चाहूंगा कि जब भी हम क्रिया अंग्रेजी में लिखते हैं, केवल क्रिया, तो क्रिया बताने के लिए जैसे हिंदी में ना शब्द लगता है सामान्यतः, ना, नहाना, सोना, खाना, रोना, कूदना, दौड़ना, गिरना, पटकना, ना लगता है ना हिंदी में। अंग्रेजी में क्रिया शब्द के पहले टू लगाते हैं, क्रिया के पहले, क्रिया का जो मूल शब्द है उसके पहले क्या लगाते हैं? टू। यदि आपने टू लगाए बिना ही क्रिया लिख दी तो उसका कोई मीनिंग नहीं रहता, कोई अर्थ नहीं है। उपयोग करते समय टू हट जाता है। बनाना एक वाक्य है या खाना एक वाक्य है, रोना एक, सॉरी वाक्य नहीं शब्द है, क्रिया है, सोना एक क्रिया है। पर जब हम वाक्य बनाते हैं तो वह सो रहा है, ना हट गया। ऐसी अंग्रेजी में जब हम वाक्य बनाते हैं तो टू हटा देते हैं, लेकिन क्रिया दिखाने के लिए, किसी शब्द को क्रिया बताने के लिए हिंदी में जैसे ना लगता है सामान्यतया, अंग्रेजी में हमेशा टू लगेगा क्रिया के पहले। तो टू बी क्या है? टू बी माने होना, B E B, to be माने होना। और टू बी के जो कई रूप हैं, टू बी के ही रूप हैं is, was, were, are, am, ये किसके रूप हैं? टू बी के ही रूप हैं। टू बी के विभिन्न रूप हैं। जो क्रिया है उसके जो विभिन्न काल हैं, क्रिया को काल में चलाते हैं, विभिन्न कालों को ये is, was, where, ये क्या करता है? उसको प्रदर्शित करता है विभिन्न कालों को। तो यहाँ पर टू बी क्रिया से पूर्व प्रोविजनल और टेम्पररी उद्देश्य के रूप में जब रियल उद्देश्य में आए तो it is easy to find fault, it is easy to find fault. ये एक वाक्य देखिए, यहाँ इट से शुरू हुआ।
It से शुरू it is easy to find fault और इज़ क्या है? टू बी का रूप है। इज़ क्या है यहाँ पे? टू बी का रूप है। तो अनदर वर्ड जो नियम है जिसको मैं बताना चाह रहा हूँ वो ये है, टू बी क्रिया से पूर्व अस्थाई और क्षणिक, अस्थाई और क्षणिक यानी प्रोविजनली और टेम्पररी उद्देश्य के रूप में, यानी सब्जेक्ट के रूप में जब वास्तविक उद्देश्य बाद में आए। हम इट का उपयोग कब करते हैं? टू बी क्रिया से पूर्व अस्थाई क्षणिक उद्देश्य के रूप में जब वास्तविक या रियल उद्देश्य बाद में आए, जैसे it is easy to find fault. वास्तविक उद्देश्य क्या है ये बताना। To find fault is easy, तो जब to find fault is easy है और उसमें हमको प्रोविजनली पहले उद्देश्य बताना है और वास्तविक उद्देश्य को बाद में, तो हम बोलेंगे it is easy to find fault. गलतियां निकालना सरल है। क्या है? सरल है। गलतियां निकालना सरल है। It is doubtful that he will come. वाक्य की शुरुआत कैसे हो रही? It is doubtful. It क्या है? सर्वनाम। क्या डाउटफुल है? उसका आना। He will come is doubtful. उसको हम कैसे बोले? बार बार ना बोल करके it is doubtful he will come. It is certain you are wrong. मतलब हम बोलना क्या चाहते हैं? तुम गलत हो ये तय है। क्या तय है? तुम गलत हो ये तय है। ये जो है वो क्या है? सर्वनाम हो गया। किसका सर्वनाम? तुम गलत हो। तुम गलत हो ये तय है। It is certain you are wrong. तो मैं फिर से दोहरा दूं इस पर्टिकुलर नियम को, खासकर टू बी क्रिया से पूर्व अस्थाई और क्षणिक, टेम्पररी एंड प्रोविजनली उद्देश्य के रूप में जब वास्तविक उद्देश्य बाद में आए तब हम इसका उपयोग करते हैं। I given the example, it is easy to find fault, it is difficult to accept the truth, it is certain that you will come, it is doubtful it will rain, and so on and so forth. So you are starting the sentence with it, and it is the sarvanam or pronoun for the subject that comes at the end or that has come at the end in all these sentences. Right?